नींबू के पौधे पर लगे कीड़े खत्म होंगे सिर्फ पाँच मिनट में, क्योंकि जब लार्वा का अटैक नींबू के पौधे पर होता है तो इस तरीके से नींबू के पौधे की पत्तियाँ मुड़ने लगती हैं और पीली होकर वो पत्तियाँ गिरने लगती हैं। वैसे लार्वा का जब अटैक होता है नींबू के पौधे पर तो नींबू की पत्तियाँ सभी लार्वा खा लेता है, छोटे-छोटे पत्तियों में छेद बन जाते हैं, इस तरीके से आपको पौधे में दिख रहे हैं, इस तरीके से बन जाते हैं और पत्तियों को ख़त्म कर देता है। जितने भी फूल आते हैं वो फल में कन्वर्ट नहीं हो पाते हैं लार्वा की वजह से। तो इस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए आज हम जो आपको बताने वाले हैं, अगर उसे आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके पौधे से लार्वा बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और आप अपने नींबू के पौधे से भरपूर फल ले पाएंगे। तो हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, India green garden YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लार्वा का जब अटैक होता है तो इस तरीके से पत्तियों में छेद होने लगते हैं, पत्तियां पीली होकर गिरने लगती हैं और छोटे-छोटे जो कीड़े होते हैं लार्वा के और इसके अलावा बाकी जो कीट होते हैं वो हमारे नींबू के पौधे को ख़राब कर देते हैं और पौधे पर अच्छी तरीके से पॉलिनेशन ना होने देना, जितने भी फूल आते हैं वो उन्हें गिरा देते हैं और पत्तियां सुकड़ने लगती हैं। इस तरीके से जब लार्वा का अटैक हो जाएगा तो पत्तियां सुकड़ने लगेंगी और पौधा अपनी ग्रोथ को भी रोक देता है इनकी वजह से। तो ये समस्या हमारे पौधे पे ना आए, इसके लिए हमको क्या करना होगा। जैसे कि मान लीजिए आपने नींबू का पौधा गमले में लगा रखा है या आपने ज़मीन पर, और पौधे में इस तरह की कंडीशन बनी हुई है कि पत्ती उसकी सुकड़ने लगी है और फल फूल बिल्कुल नहीं आ रहा, तो अब इसमें हम करें क्या। तो देखिए दोस्तों, जब आपके पौधे पर ऐसा हो तो आपको लेना है, मेरे हाथ में आप जो लहसुन देख रहे हैं यानी कि गार्लिक, ये मैंने गार्लिक लिया हुआ है, जो कि लहसुन हर घर में आसानी से मिल जाता है, इसे हम अपने खाने में यूज करते हैं। तो इसकी मदद से हम अपने नींबू की पत्तियों को मुंडे से रोक सकते हैं। नींबू का पौधा पीला होकर पत्तियों को गिरा देता है, इससे पत्तियां पीली नहीं होंगी और ना ही लार्वा का अटैक रहेगा इसकी मदद से। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना होता है, तो देखिए अब हमने ये लहसुन तो ले लिया, इसमें से पाँच छः पोती हम निकालेंगे, उन्हें अच्छे से साफ करेंगे। साफ करने के बाद में उन्हें हम कूट के पानी में बॉल करेंगे। तो अच्छी तरीके से इस काम को करने के बाद में तब हम अपने नींबू के पौधे पर उसे इस्तेमाल करेंगे तो नींबू का पौधा पत्तियों को नहीं गिराएगा। तो देखिए दोस्तों, हमने पाँच से छः पोती यहाँ पे ले ली हैं। अब हमको क्या करना है, इन्हें अच्छे से हमें कूटना है। इतना काम हमने कर लिया। अब आप इसे पीस सकते हैं या आप कूट के भी डाल सकते हैं तो भी इस्तेमाल होगा। तो चलिए, हमने यहाँ पे छोटा जो कि खलड़ लिया हुआ है, तो इसमें हम अच्छे से इसे कूट लेंगे और कूटने के बाद में इसमें देखिए पानी डाल के हम इसे बॉल कर लेंगे। तो चलिए इस काम को हम फटाफट किए लेते हैं, जिससे हमारा organic pesticide बनके तैयार हो।
ये मैंने एक पौधे के लिए पाँच से छः पौधे बताई हैं। इसके अलावा आपके पास दो पौधे हैं या चार पौधे हैं और वो बड़े पौधे हैं, ज़मीन पे लगे हुए हैं, तो आप ज़्यादा ले सकते हैं उस हिसाब से कि हमारे पौधे पे इतना वो लग जाएगा, तो आप उस हिसाब से यूज कीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने कूट लिया इसे, इसमें पानी डाले देता हूँ। अब इसे साफ करके इसे देखिए, चलिए फटाफट से मैं पानी को बॉल कर लेता हूँ। उसके बाद में इसे हम यूज करेंगे। इसमें अभी हम एक और चीज़ यूज करेंगे, इन दोनों से बनके ये पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बारीक कर लिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब देखिए ये पूरी तरह से बॉल हो चुका है और अब इसे हम अपने नींबू के पौधे पे इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। एक चलनी की मदद से हम इसे छान रहे हैं, यदि आप कपड़े की मदद से छानना चाहते हैं उससे भी छान सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए छान के ये मैंने बिल्कुल साफ कर लिया है। अब हमको क्या करना है, इसमें हम एक और चीज़ यूज करेंगे, क्योंकि दोनों चीज़ों को इस्तेमाल करने से बेहतर हमें रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ये ऑर्गेनिक साफ फंगिसाइड लिया हुआ है और ये आसानी से मिल जाता है। ये हमें लेना है इसका पाउडर। तो चलिए मैं इसमें डाल लेता हूँ, लगभग आधा चम्मच के करीब हम डाल लेंगे, क्योंकि हम एक नींबू के पौधे पे इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हमें एक स्प्रे बोतल चाहिए जिसमें इसे हम डाल के नींबू के पौधे पे स्प्रे करेंगे। तो सबसे पहले इसे हम अच्छे से घोल लेंगे। अच्छी तरीके से घोलने के बाद में ये बेहतर नींबू के पौधे पे काम करेगा। जैसे कि आपके पौधे की पत्तियां मुड़ रही हैं, मान लीजिए आज आपने नींबू के पौधे पे स्प्रे कर दिया, तो सिर्फ कुछ देर बाद ही जो नींबू के पौधे पर लार्वा का अटैक होता है, जो लार्वा होते हैं वो पत्तियों को खाना बिल्कुल बंद कर देंगे। तो चलिए देखिए अब स्प्रे बोतल में जो organic pesticide हमने तैयार किया था इसमें देखिए डाल लिया। अब हमको करना क्या है, अब इसे हम अपने नींबू के पौधे पे इसका हम स्प्रे कर देंगे। स्प्रे हमें पूरी पत्तियों पे करना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। नींबू का पौधा गमले में लगा हो तो गमले में भी आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, ज़मीन पे है तो ज़मीन पे भी जड़ों के जो पौधा होता है उसके और पास कर सकते हैं आप इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए मैं पूरी तरीके से इसका स्प्रे किए देता हूँ और इससे हमें बेहतर अपडेट मिलेगा। और नींबू के पौधे में मान लीजिए इसमें फूल फल नहीं आ रहे हैं तो ये पौधा बिल्कुल ठीक होने के बाद में इसमें फूल फल भी आने लगेंगे। तो स्प्रे हमने करके तैयार कर दिया है। 40 दिन बाद का ये आपको मैं अपडेट दिखा रहा हूँ। 40 दिन में नींबू के पौधे में फूल और फल बनने लगा। तो इस तरीके से हमारे नींबू के पौधे से लार्वा का भी अटैक खत्म हो गया, पत्तियां भी पीली नहीं हो रही हैं और हमारा नींबू का पौधा फूलों फलों से भरा हुआ है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं इस तरीके से आप अपने पौधे को बचा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को हमसे जुड़ने के लिए अवश्य सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। Thank you.